चट पर्फ, चट पूजा या शष्ठी पूजा का पर्व सूरे देव की आराधना का पर्व है तता संतान की सुकी जीवन की कावना, संतान की दुर्ग आयू की कावना से यह पर्व मनाया चाता है सुर्य उपासना का यह अनुपम पर्व मुख्य रूप से बिहार, जारकंड, पूर्वी उत्तर परदेश और नेपाल के तराई शेत्रों में मनाया जाता है दिशेश कर छट पूजा का यह त्योहार, बिहार में बहुती धुनधां से मनाया जाता है छट पूजा का यह पर्व सूर्य, उशा, प्रक्रती, जल, वायू और उनकी बहन छटी मैया को स्मर्पित है छट पूजा में कोई भी मुर्ती पूजा शामिन नहीं है इस त्योहार के अनुष्ठान कुछ कठोर माने जाते हैं और चार दिन की अवधी में बनाएं जाते हैं इनमें आता है पवित्रु सुनान, उपवास और पीने के पानी से दूर रहना, लंबे समे तक पानी में खड़े रहना और पड़साथ तथा अर्ग देना शामिल है छट पूजा का प्रारंभ दो दिंग पूर्व चतुर्थी तिथी को नहाय खाय सिखोता है फिर पंचमी तिथी को लहोडा और खरना होता है उसके पश्चाथ शष्ठी तिथी को छट पूजा होती है जिसमें सूरे देव को संध्या समे का अर्ग अर्पित किया जाता है इसके पश्चाथ अगले दिन सब्तमी को सूरे उदे के समे में उपते हुए सूरे को अर्ग दिया जाता है और फिर पारण करके व्रत को पूरा किया जाता है इस वतार छट पूजा पूरे 4 दिनों की होती है आईए जानते हैं इस वर्ष छट पूजा की तितिया क्या है पहला दिन नहाई खाए छट पूजा का आर्व कार्टिक मांस के शुकल पक्ष की चतूर्थी तिति से होता है यह चट पूजा का पहला दिन होता है इस दिन नहाई खाए होता है इस वर्ष नहाय खाई 18 नवंबर दिन बुद्वार को है इस दिन सूरे उदे होगा सुभा 6 बचकर 46 मिनट पर और सूरे अस्द का समय है शाम 5 बचकर 26 मिनट दूसरा दिन लोहोडा और खरना लोहोडा और खरना छट पूजा का दूसरा दिन होता है यह कार्टिक मांस के शुकल पक्ष की पंचमी तिथी को मनाया जाता है इस वर्ष सन 2020 में लोहोडा और खरना 19 नवंबर दिन गुरुवार को है इस दिन सूरे उदे का समय है सुभा 6 बचकर 47 मिनट सूरे अस्द होगा शाम 5 बचकर 26 मिनट पर तीसरा दिन छट पूजा संध्या अर्ग छट पूजा का मुखे दिन कार्टिक मांस के शुकल पक्ष की शश्टी किथी होता है इस दिन ही छट पूजा होती है इस दिन शाम को सूरे को अर्ग दिया जाता है इस वर्ष छट पूजा 20 नवंबर को है इस दिन सूरे उधे होगा सुभा 6.48 मिनट पर सूरे अर्स्त होगा शाम 5.26 मिनट पर छट पूजा के लिए 6 तीती का आरंग 19 नवेंबर की राथ 9.69 मिनट से होगा 6 तीती स्माथ्त होगी 20 नवेंबर की राथ 9.39 मिनट पर चौथा दिन सूरे उदे का अर्ग तथा पारण का दिन छट पुजा का अंतिम दिन कार्टिक मांस के शुकर पक्ष की सत्मी दिथी होता है इस दिन सूरे उदे के समय सूरे देव को अर्ग दिया जाता है उसके पश्चात पारण करके व्रत को पूरा किया जाता है इस वर्ष छट पूजा का सूर्य उदे अर्थ तथा पारण 21 नवेंबर को होगा इस दिन सूर्य उदे का समय है सुभा 6 बचकर 49 मिनट सूर्य अस्त का समय है शांफ 5 बचकर 25 मिनट तो मेरे आधरनिये दर्शकों आज की इस वीडियो में हमने चट पूजा 2020 की डेट्स की विष्चे में जाना यदि आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज प्लीज इसे लाइक कीजिए और मेरी दूसरी वीडियो की नोटिफिकेशन्स पाने के लिए रेट कलर के बटन को दबा कर मेरी चैनल को सब्सक्राइब करे तथा साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे धन्ने बाद जै माता दी